Good morning everyone, welcome to Crack English YouTube channel. इस सेशन में हम आज का द हिंदू एडिटोरियल डिस्कस करेंगे। सेशन की शुरुआत करने से पहले आप सभी से गुजारिश करूँगी कि इस सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए। हमारे आज के द हिंदू एडिटोरियल का टॉपिक है बियॉन्ड वेपन्स, वेपन्स या वॉर से आगे बात होनी चाहिए। The United Nations should push Ukraine. United Nations या यूएस को अब यूक्रेन पे थोड़ा दबाव डालना चाहिए कि वो सोल्यूशन निकाले अपनी वॉर, जो यूक्रेन और रशिया का वॉर चल रहा है उसका कुछ सोल्यूशन निकाले। तो अब यूएस को ये दबाव यूक्रेन पे डालना चाहिए। फर्स्ट पैराग्राफ, आप चाहे तो यहाँ पे एक बार पॉज करके पैराग्राफ को पढ़ सकते हैं before going through the discussion. First paragraph, Ukraine के जो प्रेसिडेंट हैं ज़ेलेंस्की, उन्होंने विजिट किया है यूएस में, वॉशिंगटन में, जो कि उनकी फर्स्ट ओवरसीज ट्रैवल या फॉरेन ट्रैवल है जब से रशिया ने अटैक किया था यूक्रेन पे ऑन फेब 24। और बिडेन के एडमिनिस्ट्रेशन का ये डिसीजन है कि वो 1.8 बिलियन डॉलर्स की मिलिट्री एड प्रोवाइड करेंगे यूक्रेन को, इंक्लूडिंग जिसमें कि पैट्रियट मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स भेजे जाएँगे, प्रिसीजन गाइडेड मिसाइल्स भेजी जाएँगी। और ये दोनों बातें यूक्रेन के प्रेसिडेंट का यूएस जाना और यूएस का यूक्रेन को ये पैकेज प्रोवाइड करना, मिलिट्री पैकेज या मिलिट्री सपोर्ट प्रोवाइड करना, ये दोनों बातें इस बात की गवाही देते हैं कि यूक्रेन और यूएस का एक बहुत ही डीप रिलेशनशिप है, खास करके इस टाइम ऑफ वॉर में। यूक्रेन ऑलरेडी रिसीव कर चुका है अमेरिका से फाइनेंशियल और मिलिट्री फंडिंग जित जो कि 54 बिलियंस की थी। ओके, सो यहाँ पे कह रहे हैं कि यूक्रेन ऑलरेडी अमेरिका से इतनी फंडिंग ले चुका है, फाइनेंशियल और मिलिट्री फंडिंग ये ले चुका है 54, worth 54 billion dollars. US का जो सप्लाई है, जो ये लॉन्ग रेंज मिसाइल्स भेज रहा है यूक्रेन में, ये एक इन इस सप्लाई ने, इस सपोर्ट ने एक बहुत मेजर रोल प्ले किया है जो यूक्रेन ने अभी रिसेंट एडवांसेस या वॉर में यूक्रेन ने जो भी अभी प्रोग्रेस करी है उसमें यूएस के सप्लाई का, ये मिलिट्री सप्लाई का एक काफ़ी बड़ा योगदान रहा है। खासकर कि जो प्रोग्रेस या बैटलफील्ड में ये एडवांसेस हुए हैं खार्किव और खेरसन में, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट जो यूएस का सप्लाई है उसने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। After its heavy losses in Donbas, तो यूक्रेन पहले डॉनबस में हैवी लॉसेस के बाद अब जो रिसेंट एडवांसेस हैं उसमें यूएस का एक काफ़ी बड़ा योगदान है। Next paragraph, जो Patriot missile system US provide कर रहा है, माना जा रहा है कि ये यूक्रेन के एयर डिफेंसेस को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर देंगे, खासकर ऐसे टाइम पे जब रशिया बॉम्ब्स फेंक रहा है यूक्रेन के एनर्जी ग्रिड और वाटर सप्लाईज पे। इन वॉशिंगटन वॉशिंगटन में प्रेसिडेंट जो बिडेन ने डिस्कस किया है एक टेन पॉइंट का पीस फॉर्मूला मिस्टर जेलेंस्की या यूक्रेन के प्रेसिडेंट के साथ। अभी इस फॉर्मूला के डिटेल्स आउट नहीं की गई है। एंड ऑल्सो प्रॉमिस्ड, और प्रॉमिस किया है प्रेसिडेंट जो बिडेन ने कि वो अपना सपोर्ट यूक्रेन को देते रहेंगे जितना भी लंबा टाइम चले ये वॉर। दोनों ही लीडर्स ऐसा लग रहा है कि सेंड आउट करना चाहते हैं एक मैसेज जो सेंड आउट कर रहे हैं ग्लोबली, वो ये है कि कितने ये एकजुट होके इस आ, मुश्किल घड़ी में कितने ये दोनों कंट्रीज एकजुट हैं। अमिड कंसर्न्स ऑफ क्रैक्स, जबकि दुनिया को ऐसा लग रहा है कि जो वेस्टर्न अलायंस मतलब यूएस अपना सपोर्ट वापस खींच लेगी। क्यों? क्योंकि वॉर ऐसा लग रहा है चलती ही जा रही है और इसके जो कॉस्ट्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा हाई है। Next paragraph, the US has gradually stepped up. US ने धीरे धीरे अपना जो सप्लाई वो भेजती है वेपन्स की यूक्रेन में, उसको धीरे धीरे उस सप्लाई को बढ़ा दिया है। लेकिन अभी भी ये थोड़ी कॉशियस है, केयरफुल है, कंसर्न्ड है कि वो बहुत ज़्यादा ऑफेंसिव या डेंजरस वेपन्स नहीं भेजना चाहती, क्योंकि वो नहीं चाहती कि ज़्यादा बड़े डेंजरस वेपन्स भेजने की वजह से जो वॉर है वो और बड़े लेवल पे चली जाए। Ukraine has consistently, continuously, Ukraine ने लगातार सपोर्ट मांगी है यूएस से कि वो और ज़्यादा एडवांस्ड वेपन्स उसको यूक्रेन को प्रोवाइड करे, जैसे कि यूएस एयरक्राफ्ट भेजे, टैंक्स और लॉन्ग रेंज टैक्टिकल मिसाइल्स भेजे। हालाँकि मिस्टर बिडेन ने कहा है कि उनकी एडमिनिस्ट्रेशन कंटिन्यू करती रहेगी सपोर्ट करना, बैक का मतलब सपोर्ट होता है, यूक्रेन को सपोर्ट प्रोवाइड करती रहेगी, लेकिन उन्होंने बार बार ये भी वार्न करा है कि अगर ज़्यादा ऑफेंसिव वेपन्स या डेंजरस वेपन्स यूक्रेन भेजा गए भेजे गए तो उसके भी काफ़ी दुष्प्रभाव पड़ सकते हैं। Which could break up NATO, the EU and the rest of the world, जिससे कि बाकी रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड पे, नेटो पे, ईयू पे काफ़ी दुष्प्रभाव आ सकता है। करंटली अभी की बात करें तो यूक्रेन के पास एक बैटलफील्ड एडवांटेज है। उसके पास एडवांटेज क्या है कि वो अब वापस कैप्चर कर रहा है अपनी territories in the north east and south, लेकिन रशिया के पास एयर सुपीरियॉरिटी है। ये जो पैट्रियट मिसाइल्स यूएस भेज रहा है इससे काफ़ी हद तक यूक्रेन को प्रोटेक्शन मिल सकती है, लेकिन रशिया भी और एनकरेज हो सकता है कि वो और भी ज़्यादा बड़े लेवल पे यूक्रेन पे अटैक करे।
लास्ट पैराग्राफ। इस वजह से मिस्टर बिडेन अब एक डिफिकल्टी या डायलेमा में है, कंफ्यूजन में है। वो चाहते तो हैं कि अपना सपोर्ट इंक्रीज करे, यूक्रेन के डिफेंस को बढ़ाए, लेकिन कोई भी बड़ी वॉर को और बड़ी वॉर को छेड़ना नहीं चाहते। प्रोवोक मतलब एनकरेज नहीं करना चाहते कि रशिया और बड़े लेवल पे वॉर करे between Russia and NATO. His Ukraine policy, जो मिस्टर बिडेन की यूक्रेन पॉलिसी है, वो ऐसे नहीं होनी चाहिए कि ये एक open ended weapon supply package है कि आपको जितना वेपन्स चाहिए यूएस प्रोवाइड करेगा। तो कह रहा है खाली पॉलिसी में यही नहीं होना चाहिए कि आप एंडलेसली वेपन्स ही भेज रहे हैं यूक्रेन में। यूएस को अपने एलाई की, अपने फ्रेंड की, मतलब यूक्रेन की हेल्प करनी चाहिए, लेकिन उसे अब थोड़ा उसको पुश भी करना चाहिए, एनकरेज भी करना चाहिए कि ये जो वॉर है इसका कुछ सोल्यूशन भी निकालिए। It should use its continued support to Ukraine to mount pressure. तो कह रहे हैं कि यू, यूएस को अब थोड़ा रशिया पे भी प्रेशर बनाना चाहिए थोड़ा सा, क्योंकि उनको पता है कि यूक्रेन को सपोर्ट रशिया दे रहा है, तो अपने इस सपोर्ट को यूज करके रशिया पे थोड़ा सा प्रेशर बनाइए, क्योंकि यूएस के जो वेपन्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं कि यू यूक्रेन कैसे काउंटर अटैक, कीव जो है वो यूक्रेन की कैपिटल है। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि थोड़ा सा रशिया पे भी प्रेशर बनाओ, क्योंकि यूएस बहुत टाइम से यूक्रेन को प्रोवाइड कर रहा है वेपन्स, और जितने ज़्यादा बड़े लेवल के वेपन्स भेजेगा उतना ही यूक्रेन सक्षम हो जाएगा कि वो रशिया को काउंटर अटैक करे। तो ये प्रेशर थोड़ा यूज़ करिए रशिया को आमने सामने नेगोशिएशंस के लिए बिठाने के लिए, और परसुएट करे यूक्रेन को कि डायरेक्टली बातचीत करें, नेगोशिएशंस करें। इस पॉइंट पे कोई भी मिलिट्री सोल्यूशन या खाली डेंजरस वेपन्स यूज़ करके सोल्यूशन निकालना पॉसिबल नहीं लग रहा है। और जब तक कि कोई एक रिलायबल पुश, जब तक कि एनकरेज नहीं किया जाएगा दोनों कंट्रीज़ को कि बैठ के बातचीत करें, मुद्दे को रिजॉल्व करें, तब तक ऐसा लग रहा है कि ये वॉर जो है वो आने वाले कुछ टाइम तक कंटिन्यू रहेगी। क्योंकि इस पैराग्राफ में ऑथर ने ये बताया है कि यूएस को क्या करना चाहिए, उसको एक इंटरमीडिएट मीडिएरी का रोल प्ले करना चाहिए और दोनों कंट्रीज़ को सामने सामने बिठा के सोल्यूशन निकालना चाहिए इस वॉर का। तो ये आज के जो पैराग्राफ की टोन है वो है सजेस्टिव, और अगर नहीं होगी तो और भी बड़े लेवल की वॉर होगी, तो ये वार्निंग का सेंस भी आ रहा है, तो इसको हम कहते हैं प्रेमोनिटरी टोन। तो आज के जो टोन है that is suggestive, suggestion दिया जा रहा है, और अगर दूसरे लेवल पे देखें तो सजेशन नहीं मानेंगे तो क्या दुष्प्रभाव आ सकता है, वार्निंग का भी एक टोन है बीच में, तो इसको हम प्रेमोनिटरी कहते हैं। कमेंट बॉक्स में मुझे डायलेमा वर्ड के दो सिनोनिम्स बताइएगा। चलिए आज का सेशन यहीं तक रखते हैं। आशा करती हूँ आपको ये एडिटोरियल क्लियर हुआ है। कल फिर से एक नए एडिटोरियल के साथ आपके सामने आऊँगी। तब तक के लिए धन्यवाद।